हेलो दोस्तों, आज मैं आपको स्पोकन स्ट्रक्चर 19 बताने जा रहा हूँ। अगर इससे पहले की आपको वीडियोस चाहिए तो आप प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं। अगर आप एक स्टूडेंट हैं और आपको राइटिंग सेक्शन में प्रॉब्लम आ रहा है, जैसे कि letters, article, speech, report, debate, posters, story writing, editing, तो आप उन वीडियोस को आप प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं। आपको टेंस में प्रॉब्लम आ रही है, आपको बेसिक जो रूल्स होते हैं, बेसिक कॉन्सेप्ट जो होते हैं इंग्लिश के, तो वो भी आप जा कर के प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं। तो आइए इस स्ट्रक्चर को देखते हैं। तो स्ट्रक्चर है इट, फिर plus appears, plus that, plus subject, फिर वर्ब, फिर ऑब्जेक्ट। ठीक है, तो ये मैं अभी प्रेजेंट की बात कर रहा हूँ, ये प्रेजेंट स्ट्रक्चर है। तो स्ट्रक्चर क्या है, पहले इट आएगा, फिर अपीयर्स आएगा, फिर दैट आएगा, फिर सब्जेक्ट, फिर वर्ब, फिर ऑब्जेक्ट। ये दैट क्या कर रहा है, दो सेंटेंस को, दो वाक्यों को जोड़ रहा है, यानी कि ये जो दैट है ये कंजक्शन के रूप में यूज़ हो रहा है। अगर हम इसकी पहचान की बात करें तो पहचान होती है लगता है या प्रतीत होता है। ठीक है, तो लिखा हुआ है जैसे कि ऐसा लगता है कि वह इस साल पास हो जाएगा, ऐसा लगता है कि वह इस साल पास हो जाएगा। तो भाई ऐसा के लिए इट आ रहा है, ये हमने लिख दिया इट। लगता है के लिए अपीयर्स आ रहा है, हमने लिख दिया अपीयर्स। की के लिए दैट आ रहा है, हमने लिख दिया दैट। ये जो की है इसका मतलब दैट है। उसके बाद लिखा हुआ है वह इस साल पास हो जाएगा, तो उसके आगे की कहानी है कि भाई पहले सब्जेक्ट आएगा, फिर वर्ब आएगा, फिर ऑब्जेक्ट आएगा। ठीक है, तो जैसे लिखा हुआ है, मतलब यहाँ तक की तो कहानी हमने लिख दी, ऐसा लगता है कि यहाँ तक तो हमने लिख दिया, ये रहा ऐसा के लिए इट, रूल के हिसाब से अपीयर्स मतलब लगता है, फिर की के लिए दैट, ये रहा। ठीक है, आगे है वह इस साल पास हो जाएगा, तो वह क्या है, सब्जेक्ट। गा किससे जुड़ा हुआ है, हो जाने से, और पास हो जाने से जुड़ा है, बाकी क्या है, ऑब्जेक्ट है। अब क्योंकि गा आ रहा है तो ये फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस है, और फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस में क्या होता है, वर्ब की कौन सी फॉर्म लगती है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है। तो रूल हमारा इंग्लिश का क्या है, पहले सब्जेक्ट आता है, फिर वर्ब आता है, फिर ऑब्जेक्ट आता है। तो वह के लिए आप लिखोगे ही, फिर रूल क्योंकि फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस है तो विल आएगा, और विल के बाद क्या आती है, हमेशा फर्स्ट फॉर्म आती है। तो पास हो जाएगा तो आप लिखें पास की फर्स्ट फॉर्म कि ही विल पास, और इस साल मतलब दिस ईयर. तो सब्जेक्ट लिखा, फिर पीछे से चलना है भाई, विल लगाया गा के लिए, पास की फर्स्ट फॉर्म पास लिखी, इस साल दिस ईयर. ठीक है, नेक्स्ट है ऐसा लगता है कि सुनीता एक अध्यापिका बनेगी। ऐसा लगता है के लिए हमने लिखा ऐसा के लिए इट, फिर लगता है के लिए वही अपीयर्स, की के लिए दैट. अब सुनीता क्या है? सब्जेक्ट, बनेगी गा आ रहा है तो will first form आएगा, यानी फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस है, बाकी ऑब्जेक्ट है। तो लिखो आप सुनीता, फिर विल आएगा, फिर बनेगी मतलब बनने की फर्स्ट फॉर्म क्या होती है? बिकम, और एक अध्यापिका यानी ए टीचर। ठीक है, नेक्स्ट है, ऐसा लगता है कि उसे इस नौकरी में रुचि नहीं है, मतलब वो इंटरेस्टेड नहीं है इस इस नौकरी में। तो ऐसा लगता है मतलब it appears that, उसे क्या है? सब्जेक्ट, ठीक है, और ये वर्ब, बाकी सारा ऑब्जेक्ट। उसे मतलब शी लिख लो या ही लिख लो, और है के लिए इज़, नहीं के लिए नॉट, रुचि मतलब इंटरेस्टेड कि भाई she is not interested, वो इंटरेस्टेड नहीं है, मैं इन इस नौकरी में this job. ठीक है, आगे ऐसा लगता है कि वे दिल्ली में है, तो यहाँ तक तो मैंने बता ही दिया ऐसा लगता है, तो it appears that, फिर ये क्या है? सब्जेक्ट वे, ये क्या है? वर्ब, बाकी सारा ऑब्जेक्ट। वे मतलब क्या? दे, है के लिए दे के लिए क्या, दे के साथ मतलब है के लिए दे के दे के साथ क्या आता है? आर आता है, they are, ये बात ख़त्म, में आ रहा है इन दिल्ली। तो सब्जेक्ट लिखना है, फिर पीछे से पीछे से चलना है, है के लिए आर, में के लिए इन दिल्ली। ठीक है, अब इसका हमने प्रेजेंट तो देख लिया, अब हम इसका पास्ट पार्ट देखते हैं। तो पास्ट में क्या होगा, थोड़ा सा रूल चेंज हो जाएगा, बदलेगा, क्योंकि पास्ट हो गया। तो रूल हो जाएगा इट, फिर अपीयर्ड, फिर दैट, फिर सब्जेक्ट, फिर वर्ब, फिर ऑब्जेक्ट। अगर पहचान की बात करें तो प्रतीत होता था, लगता था, प्रतीत हुआ या लगा, ये पहचान होती है। तो देखते हैं, ऐसा लगता था कि वह इस साल पास हो जाएगा, ऐसा लगता था कि वह इस साल पास हो जाएगा, तो लगता था इसलिए हम क्या लगाएंगे? अपीयर्ड। तो ऐसा के लिए वही अगेन it, फिर अपीयर्ड की के लिए दैट, वह इस साल पास हो जाएगा, ये क्या है? सब्जेक्ट। और ये गा, ये जो गा है किससे जुड़ा हुआ है? पास होने से, वर्ब है, बाकी सारा ऑब्जेक्ट। तो वह के लिए आप क्या लिखोगे? ही। लेकिन आपको ये ध्यान देना है क्योंकि ये पास्ट में है, ये वाली लाइन जो है it appeared that, ये पूरी लाइन जो है पास्ट में, और ये दैट क्या कर रहा है? इसको और इसको जोड़ रहा है। तो यानी जब ये लाइन जो है पास्ट में चल रही है तो ये वाली लाइन भी पास्ट में ही चलेगी। तो हो जाएगा के लिए विल तो आएगा, लेकिन ये जो लाइन पास्ट में है इसलिए विल का क्या हो जाएगा? वुड हो जाएगा, वो पास्ट हो जाएगा इसलिए। और फिर विल हो, क्योंकि ये फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस है, फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस में हमेशा फर्स्ट फॉर्म ही आती है, तो विल आए चाहे वुड आए फर्स्ट फॉर्म ही आनी है। तो आपको लिखना है पास, और इस साल मतलब this ईयर। ठीक है, दूसरा है, ऐसा लगता था कि वह एक अध्यापक बनेगा। तो ऐसा लगता था मतलब वही it appeared that और वह मतलब ही, गा गे, गा के लिए वुड और बनना मतलब क्या बिकम और एक अध्यापक ए टीचर। क्योंकि पास्ट है तो विल का क्या हो जाएगा? वुड हो जाएगा। नेक्स्ट है, ऐसा प्रतीत होता था कि उसे इस नौकरी में रुचि नहीं थी। तो ऐसा प्रतीत होता था it appeared that उसे के लिए ही, उसे इस नौकरी में रुचि नहीं थी। तो ऐसा प्रतीत होता था it appeared that उसे के लिए ही, थी के लिए वॉज़ नहीं के लिए not Ruchi interested में इन इस नौकरी this job तो he was not interested in this job यानी उसे इस नौकरी में रुचि नहीं थी, ऐसा लगता था। तो आप शी भी मान सकते हैं, ही भी मान सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है, ठीक है? तो उम्मीद है ये लेसन आपको समझ में आया होगा और इस स्ट्रक्चर को आप अपने कन्वर्सेशन में यूज़ करेंगे। Okay friends, bye.